नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है PHARMAHUTS में। दोस्तों, आजकल गर्मियों में बहुत सारी समस्या होती है, जैसे khaj khujali, दाद की। आ, तो इस वजह से आ, हमें बहुत सारी ऐसी दवाओं के बारे में पता होना चाहिए जो यहाँ पे यूज़ की जा सकती हैं। इसके पहले हमने कुछ वीडियो बनाया हुआ है। आज की वीडियो में मैं एक ऐसी क्रीम के बारे में बात करने वाला हूँ जिसके नाम से आप ज़रूर परिचित होंगे। मार्केट में ये फोर्डर्म के नाम से आती है और ये मेनली skin infection में यूज़ की जाती है। दोस्तों, गर्मियों के दिनों में क्या होता है कि बहुत सारी मतलब पसीना आपको होता है और पसीना आपके स्किन पर इन्फेक्शन उत्पन्न करवा देता है, खास करके जांघों के आसपास में या अंगुलियों के बीच में। तो यहाँ पे दाद, khaj khujali या फिर किसी प्रकार का बैक्टीरियल infection, फंगल infection हो जाता है। तो ऐसे में हम बहुत सारी medicine का उपयोग करते हैं, उन्हीं में से फोर्डर्म भी एक medicine है। इसी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं कि ये medicine क्या होती है, कौन सी कंपनी बनाती है और कितने रुपए की ये आती है। दोस्तों, इसके अलावा हम यहाँ पे बात करेंगे इसके कुछ साइड इफेक्ट और इसके लगाने के तरीके के बारे में और इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट मिले हैं और इस हिसाब से वो क्या काम करता है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं fourderm cream के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले अगर बात की जाए fourderm cream किस कंपनी से रिलेटेड है, तो ये सिप्ला कंपनी द्वारा बनाई जाती है और इसकी दूसरी फॉर ब्रांड नहीं होती है फोर्डर्म की, क्योंकि जो कॉम्बिनेशन इसमें आता है वो आ, किसी दूसरे में नहीं आता है, जहाँ तक मुझे पता है। एंड अगर बात करें फोर्डर्म के बारे में ये होता क्या है दोस्तों, तो ये चार अलग-अलग medicine का कॉम्बिनेशन होता है कि हम लोग बात करेंगे, जो कि मेनली skin infection को ट्रीट करने के लिए यूज़ होता है। अब वो skin infection फंगल infection हो सकता है, बैक्टीरियल infection हो सकता है, आपके अगर शरीर पे इचीनेस आ रही है, स्वेलिंग आ रही है, रेडनेस आ रही है, तो या बैक्टीरिया का ग्रोथ हो रहा है एबनॉर्मल तरीके से, तो उसको ख़त्म करने का काम करता है फोर्डर्म। दोस्तों, मार्केट में अगर इसकी हम प्राइस की बात करें तो एक्चुअली इसकी जो प्राइस होती है वो बीस रुपये से चालीस रुपये तक होती है। आप अलग-अलग एरिया में अलग-अलग रेट में आपको ये मिलती है, इसकी अलग-अलग कीमत होती है। इसके यूजेस के बारे में मैं बात करूं, जैसे कि हम लोगों ने समझ लिया कि यूज जो होता है इसका वो मेनली हम लोग दांत khaj khujali में करते हैं, लेकिन अब अगर इसके कॉम्बिनेशन की बात करें तो उस हिसाब से इसका यूज क्या होगा। दोस्तों, इसमें चार medicine होती है जिसमें क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनेट, क्लोबेटासॉल, मिकोनाजोल और नियोमाइसिन होता है। जिसमें क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनेट एक प्रकार की एंटीसेप्टिक होती है जो कि आपके स्किन को क्लीन करती है और जो बैक्टीरियल infection होता है उसको रिमूव करती है। इसी के साथ में इसमें क्लोबेटासॉल होता है जो एक प्रकार का स्टेरॉइड होता है जो कि ऐसे सभी केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक कर देता है जो केमिकल मैसेंजर आपके स्किन को रेड करते हैं, उनमें स्वेलिंग लाते हैं, उनमें उनको इची बनाते हैं, यानी उसमें खुजलाहट उत्पन्न करते हैं। तो क्लोबेटासॉल का ये काम होता है। इसके अलावा इसमें मिकोनाजोल होता है जो एक प्रकार का एंटी फंगल एजेंट होता है जो कि जो फंजाई की ग्रोथ होती है उनको रोकने का काम करता है, जिसकी वजह से जो फंगल infection है उसको दूर करने का ये काम करता है।
एंड लास्ट में इसमें होता है नियोमाइसिन, जो एक प्रकार की एंटीबायोटिक होता है। तो एंटीबायोटिक जो आपका स्किन पे इन्फेक्शन हुआ है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, उन बैक्टीरियाज को नष्ट करके जो स्किन इन्फेक्शन है उसको हटाने, उसको ठीक करने का काम करता है। यानी ये चार चीज़ें मिलकर के एक medicine बनाती हैं और ये medicine अलग-अलग प्रकार के स्किन इन्फेक्शन में यूज की जा सकती हैं। देखो, होता क्या है कि जब खाज टाइप की चीज़ होती है तो उस टाइप पे हम लोग अपने नाखून से खुजलाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे कट हो जाते हैं। वो छोटे-छोटे कट्स आपको दिखते नहीं हैं, लेकिन उसमें जलन होती है। अब ऐसे में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होना बहुत स्वाभाविक सी बात है और इसीलिए अगर उस पर हम लोग fourderm cream का यूज़ करते हैं या फिर किसी भी anti fungal anti bacterial cream, जैसे इसके पहले मैंने क्वाड्रिडर्म बनाया था, तो अगर आप क्वाड्रिडर्म का भी यूज़ करते हैं तो वो जो खाज खुजली की समस्या है उस पर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो ठीक हो जाएगा। कोई ज़रूरी नहीं कि आप fourderm ही यूज़ करें। हाँ, लेकिन ये medicine ज़्यादातर दाद के लिए ज़्यादा अच्छी होती है। उत्ता खाज के लिए अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको क्वाड्रिडर्म यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसके पहले हमने वीडियो बनाया है, नहीं देखा है तो आप उसको देख सकते हैं। तो अभी हम नेक्स्ट बात करें, अगर अगली बात करें यहाँ पे fourderm cream के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में कि अगर आप इसे बहुत ज़्यादा लगाते हैं, देखो भैया एक तो छोटी सी होती है, आपको बहुत ज़्यादा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आगे मैं बताऊंगा कैसे लगाना है। तो अभी इसके बारे में अगर बात करूँ इसके साइड इफेक्ट की, अगर आप ज़्यादा लगाते हैं तो इससे आपको ईचिंग हो सकती है, ड्राइनेस महसूस हो सकता है अप्लाइंग साइट पर। इसके अलावा आपकी स्किन थिन हो सकती है, पतली हो सकती है और स्किन पर रेडनेस, बर्निंग सेंसेशन हो सकता है एप्लीकेशन साइट पे। अगर आपको एलर्जी है तब ऐसा हो सकता है, या आप बहुत ज़्यादा लगा लेते हैं तब ऐसा हो सकता है। नेक्स्ट दोस्तों, fourderm cream के बारे में अगर हम कुछ प्रिकॉशंस की बात करें तो अगर आपको इससे एलर्जी है, आप एलर्जिक हैं इससे, तो आप इसे ना लगाएं, कभी एलर्जी हुई है। इसके अलावा आप इसकी डोज को कभी बढ़ा के ना लगाएं, जितना आपको ज़रूरत है उतना ही लगाएं। इसके अलावा दोस्तों इसको अंदर में यूज़ ना करें, यानी कि ये एक्सटर्नली यूज़ किया जाता है, इंटरनली यूज़ करने के लिए नहीं होती है। बच्चों से बचा के रखें क्योंकि बच्चे बहुत जल्द किसी भी चीज़ को खाते हैं। लास्ट में मैं बात करूँ इसको यूज कैसे करते हैं। दोस्तों इसके यूज़ करने के लिए आपको एक छोटा सा, मतलब थोड़ा सा क्रीम लेना है और उसकी थिन लेयर अपने स्किन पर अप्लाई करनी है और केवल अफेक्टेड एरिया में करना है, जहाँ पे प्रॉब्लम है वहीं पे करना है। हेल्दी स्किन पे इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। और एक चीज़ याद रखें कि जब भी इसका यूज़ करें तो आपका हैंड ड्राई हो, आपका हाथ सूखा हुआ हो। इसके अलावा दोस्तों आप इसको लगाने के बाद अपने हाथ को साबुन से ज़रूर धो लें। ऐसा नहीं है कि आप इसको लगाएंगे ये तुरंत काम करेगी, इसको लगाएंगे तो करीब कुछ दिन तो आपको लगेगा ही, मतलब आप कम से कम तीन से चार दिन के बाद ही रिजल्ट आपको दिखेगा। लेकिन खुजलाहट का जो रिजल्ट है वो आपको तुरंत दिख जाएगा, लेकिन ठीक होने का रिजल्ट करीब आपका एक तीन से चार दिन लगेगा। आप इसको यूज कर रहे हैं तो कोशिश करें कि एक हफ्ते तक यूज करें। एक हफ्ते तक यूज करेंगे तो जो बीमारी है वो आराम से सही हो जाएगी। देखो क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं ना कि जैसे दाद हुआ है तो क्रीम हम लोग लगाते हैं, ऊपर से वो सही हो जाता है, लेकिन जब ऊपर से सही होता है तो हम लोग छोड़ देते हैं क्योंकि हमको लगता है अब तो ठीक हो गया है, पर वो ठीक नहीं हुआ रहता है। तो आपको उसका जो अपना टोटल कोर्स होता है उसको ज़रूर पूरा करना चाहिए। उस पर क्या होता है कि आपकी जो बीमारी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात की fourderm cream के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा। हम इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और हमारा हेल्थ मुखिया चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने दांत के बारे में वीडियो बनाया, medicine के बारे में वहाँ पर हम लोग वीडियो बनाते हैं नेचुरली घर के सामान से आप कैसे सही कर सकते हैं, तो उसको एक बार ज़रूर देखना और ज़रूर सब्सक्राइब करना। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।